हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे Lines को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायर शेप बना रही है, कुछ इस तरह की इनकी हथेली की शेप यहां पर बनती हुई जो काफी हार्ड वर्किंग नेचर को शो कर रही है। और जो इनकी फिंगर्स हैं यहाँ पर मीडियम लेंथ में हैं, फिंगर्स के ऊपर कुछ आड़ी रेखाएं भी मैं देख पा रहा हूं, आपको दिखाना चाहूंगा। कुछ ऐसी आड़ी रेखाएं जो यहाँ पर इनको अग्रेसिव नेचर का इंसान शो करती हैं। इस तरह की रेखाएं होने से व्यक्ति के स्वभाव में गुस्सा रहता है और ऐसे व्यक्ति कई बार अपने इसी स्वभाव की वजह से अपने खास दोस्तों को या खास लोगों को खो देते हैं अपने गुस्से की वजह से। उसके अलावा थोड़ा जिद्दी नेचर भी इनकी रहने वाली है। आप देख सकते हैं गैप्स जो नजर आ रहे हैं इनकी फिंगर्स की सेटिंग में ही थोड़ी अग्रेसिव नेचर रहेगी और रिस्क टेकिंग और एडवेंचरस टाइप की नेचर भी, क्योंकि यहाँ पर इनकी जो सूर्य फिंगर है उसकी लेंथ काफी ज्यादा है, लगभग इनकी शनि फिंगर के इक्वल पहुंचती हुई। ऐसे व्यक्ति एडवेंचरस होते हैं, रिस्क टेकर होते हैं और कई बार अपनी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो उनको करते वक्त भी रिस्क ले लेते हैं, ऐसी जगह पर पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस होने के चांसेस भी रहते हैं। ओवरऑल लाइफ में भी थोड़ी सी रिस्क टेकिंग एबिलिटी इनकी ज्यादा रहती है। और अगर देखा जाए इनके गुरु माउंट और फिंगर को, तो गुरु फिंगर थोड़ी शॉर्ट है, जिस वजह से फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में थोड़ी कमी रह सकती है। ऐसे व्यक्ति को घर से दूर जाकर भी रहना पड़ सकता है, कुछ इस तरह के चांसेस भी रहेंगे। अदरवाइज बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर है जो यहाँ पर इन्हें अच्छे रिजल्ट भी देगी। फिंगर्स ओवरऑल काफी थिक हैं, अच्छी एनर्जेटिक पर्सनैलिटी को शो कर रही हैं। और अगर मरकरी फिंगर को देखा जाए तो जो इनकी मरकरी फिंगर है वो सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंस से भी ऊपर तक जाती हुई, जो बहुत ही अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को इंडिकेट करती है। तो काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स रहेंगे। और फिंगर्स पे हल्की सीधी खड़ी रेखाएं भी मुझे नजर आ रही हैं जो इनकी फ्रेंडली नेचर को भी इंडिकेट करती हैं। तो यहाँ पर थोड़ी अग्रेसिव कम फ्रेंडली दोनों तरह की नेचर इनकी रहने वाली है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके माउंट्स को और इनकी Lines को। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है।
इस लाइन में कोई भी माउंट मुझे लो सेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, सभी माउंट्स को प्रॉपर स्पेस मिल रही है और काफी अच्छी स्पेस यहाँ पर इनको मिलती हुई नजर आ रही है। तो उसके आगे आप देख सकते हैं रेखाओं को और माउंट्स को, जो इनका गुरु माउंट है यहाँ पर अच्छी स्थिति में है और गुरु माउंट के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग प्रोग्रेस लाइन मुझे ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। कुछ इस तरह की रेखा, ऐसी रेखाएँ जिनके भी हाथ पर होती हैं और स्पेसिफिकली लाइफ लाइन या फिर माइंड लाइन से निकलकर गुरु माउंट तक बढ़ती हैं, ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी प्रोग्रेस करते हैं। तो यहाँ पर प्रोग्रेस की कमी नजर नहीं आ रही क्योंकि इसकी और इंडिकेशंस भी यहाँ पर नजर आ रही हैं, आपको दिखाना चाहूंगा। इसके अलावा भी अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ हैं और लाइफ लाइन से निकलकर ऊपर की तरफ चलने वाली रेखाएँ भी। और यह रेखाएँ अगर देखा जाए जो मेजर प्रोग्रेस इन्हें लाइफ में दिलवाने वाली है मिडिल एज के बाद, अराउंड 45 की एज के बाद ये प्रोग्रेस ज़्यादा रहेगी, लेकिन ओवरऑल जो प्रोग्रेस है इनकी लाइफ में वो थ्रू आउट द लाइफ होती रहेगी क्योंकि काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस Lines यहाँ पर नज़र आ रही हैं। उसके अलावा अगर आप देखें तो आपको एक क्रॉस जैसी फॉर्मेशन बनती हुई भी, लेकिन अगर यह क्रॉस इंडिपेंडेंट बने तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देता है, लेकिन इस तरह का क्रॉस भी व्यक्ति को फैमिली के सुख देता है और लाइफ में धन की कमी नहीं होने देता। आगे देखते हैं इनके शनि माउंट को, तो आप देख सकते हैं शनि माउंट काफ़ी अच्छा है, लेकिन यहाँ पर गर्डल ऑफ वीनस जैसी फॉर्मेशन भी नजर आ रही है। पूरी तरह से कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस तो नहीं है, लेकिन इस तरह का अधूरा गर्डल ऑफ वीनस होना भी व्यक्ति को प्रभावित करता है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की रेखा से गर्डल ऑफ वीनस बनता हो। गर्डल ऑफ वीनस वैसे कंप्लीट कुछ इस तरह से अर्ध चंद्रमा होता है, जिनके हाथ में इस तरह का अर्ध चंद्रमा बनता है, ऐसे व्यक्ति के ऊपर शुक्र का खासा प्रभाव रहता है और ऐसे व्यक्ति किसी न किसी तरह से एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़ सकते हैं। शुक्र से रिलेटेड जो चीजें हैं वो उनकी लाइफ में ज्यादा रहती हैं, जैसे लग्जरीज हैं, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, आर्ट है और फीमेल्स का जो स्पोर्ट है वो ज्यादा रहती है। लेकिन अगर यह गर्डल ऑफ वीनस थोड़ा सा भी अफ्लिक्टेड हो तो यह व्यक्ति को ज्यादा कामुक बना सकता है, सेक्स एडिक्शन रह सकती है या किसी तरह की और एडिक्शन होने के चांसेस भी रहते हैं। मूड स्विंग जैसी प्रॉब्लम देता है यह गर्डल ऑफ वीनस, लेकिन इसके अच्छे और बुरे दोनों तरह के रिजल्ट्स व्यक्ति को लाइफ में एक्सपीरियंस करने पड़ते हैं। आप देख सकते हैं इसके अलावा इनका जो शनि माउंट है अच्छा है, शनि माउंट के ऊपर कोई भी और नेगेटिव चिन्ह नहीं है। शनि रेखा भी यहाँ पर कंप्लीटली नजर आ रही है। लगभग मिडिल एज से चलकर यहाँ तक 58 के आसपास की एज तक पहुँचती हुई शनि रेखा और बीच में ऑब्स्टेकल Lines इस रेखा को क्रॉस करती हुई जो समय समय पर इन्हें लाइफ में अप्स एंड डाउन्स दिखलाएँगी। एक स्ट्रेट और स्मूथ यहाँ पर फाइनेंशियल लाइफ नहीं देख पा रहा हूँ, लाइफ में अप्स एंड डाउन्स की संभावना यहाँ पर नजर आ रही है इस तरह की शनि रेखा होने की वजह से।
आगे देख सकते हैं आप इनके सूर्य माउंट को। तो सूर्य माउंट को अगर आप देखें तो आपको नजर आएगा सूर्य रेखा का इस तरह का छोटा रूप। यहाँ पर सूर्य रेखा बहुत स्ट्रांग नहीं है तो गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाले जो लाभ हैं वो कम रहते हैं। यश की जो प्राप्ति है, नेम एंड फेम की प्राप्ति व्यक्ति को लिटरेज में होती है। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो इनके हाथ में मरकरी लाइन बहुत स्ट्रांग है। आप देख सकते हैं मरकरी रेखा, मरकरी माउंट के ऊपर एक सीधी खड़ी रेखा का होना बहुत पॉजिटिव रहता है। व्यक्ति बिजनेस के मामले में काफी एक्सपर्ट होता है। और उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लंबी मरकरी लाइन, लंबी मरकरी लाइन यहाँ पर इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति बिजनेस के थ्रू बहुत पैसा कमा सकते हैं और बिजनेस एक्यूमेन इनका बहुत स्ट्रांग रहता है। और इवन मरकरी माउंट भी अच्छी पोजीशन में हो, लो सेट ना हो, मरकरी फिंगर की लंबाई अच्छी हो, तो ये सभी चीजें व्यक्ति की लाइफ में बुध को स्ट्रांग करती हैं। ऐसे व्यक्ति शार्प माइंडेड होते हैं। आगे देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन को। हार्ट लाइन यहाँ पर बहुत अच्छी नजर नहीं आ रही मुझे, क्योंकि हार्ट लाइन में ओवरलैपिंग हो रही है कुछ इस एरिया में आकर। आप देख सकते हैं इस तरह की हार्ट लाइन जो यहाँ पर शो करती है मिडल एज में हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को, इवन हेल्थ इश्यूज भी रह सकते हैं और या फिर कोई बड़ा सेटबैक भी इन्हें मिडल एज में लगभग 45 के आसपास की एज में मिल सकता है। तो इन्हें अपने हार्ट का खासतौर से ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हार्ट की हेल्थ यहाँ पर थोड़ी डिस्टर्ब होती हुई दिखाई दे रही है। चलिए आगे देखते हैं इनकी माइंड लाइन को। तो आप देख सकते हैं माइंड लाइन बहुत अच्छी है इनके हाथ में और बिल्कुल स्ट्रेट माइंड लाइन है कुछ इस तरह की। माइंड लाइन से ही निकलकर ऊपर की तरफ Lines बढ़ रही हैं, जो शो करती हैं कि अपने शार्प माइंड की वजह से यह लाइफ में तरक्की कर पाएंगे। उसके अलावा आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की ब्रांच नीचे की तरफ चलती हुई जो इन्हें थोड़ा इमेजिनेटिव बनाएगी। इस तरह की ब्रांच को राइटर्स फोक भी कहा जाता है। ऐसे व्यक्ति की राइटिंग की एबिलिटी भी अच्छी रहती है और ओवरऑल माइंड लाइन का बिल्कुल स्ट्रेट होना इनके लिए बेनिफिशियल रहेगा। और इस तरह की माइंड लाइन की वजह से यह अपने शार्प माइंड को यूज करते हुए काफी पैसा लाइफ में बनाएंगे। उसके अलावा आप देख सकते हैं इनकी चंद्र एरिया के ऊपर उठने वाली रेखाएं जो ट्रैवलिंग को इंडिकेट करती हैं। काफी ज्यादा ट्रैवलिंग इनकी लाइफ में रह सकती है। विदेश यात्राएं, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग यहाँ पर बहुत ज्यादा नजर आ रही हैं। और इस तरह की रेखाएं जब भी चंद्र माउंट के ऊपर बनती हैं तो व्यक्ति बहुत ट्रैवलिंग करता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं चंद्र एरिया दबता हुआ नजर आ रहा है, जो यहाँ पर कहीं ना कहीं तनाव को भी इंडिकेट करता है। ट्रैवलिंग काफी रहेगी लेकिन लाइफ में किसी ना किसी तरह का तनाव भी व्यक्ति को डिस्टर्ब करता रहता है। आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की।
लाइफ की लाइन यहाँ पर थोड़ा बाहर की तरफ चलती हुई आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह की लाइफ की लाइन हथेली के मिडल तक और एक ब्रांच अंदर की तरफ, जो इनको अपने मेन कंट्री के साथ जोड़े रखेगी और उसके साथ साथ एक ब्रांच बाहर की तरफ जो लंबे समय के लिए किसी और कंट्री में भी इन्हें स्टे करने का मौका दिलवा सकती है, विदेश यात्रा रह सकती है और ख़ास तौर पर मिडल एज में ऐसी चीज़ें होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। जब यह रेखाएं ऊपर की तरफ चलती हैं, जब ये एक्टिवेट होंगी अराउंड 45 के आसपास की एज के बाद, तो ये कुछ ऐसी चीज़ें भी इनकी लाइफ में हो सकती हैं। शुक्र एरिया यहाँ पर काफ़ी अच्छा है और शुक्र एरिया उभरा हुआ है और लाइफ लाइन से अगर हम लंबाई की बात करें, जो एज है यहाँ पर 80 प्लस की रहने वाली है इनकी। शुक्र एरिया इस तरह से उभरा हुआ होना व्यक्ति को थोड़ा कामुक बनाता है और इनके अंदर भोग विलास की इच्छाएं ज़्यादा रह सकती हैं और सीधी रेखाएं शुक्र एरिया के ऊपर थोड़ी प्रॉब्लमेटिक शो करती हैं। इस तरह की रेखाएं व्यक्ति को फैमिली की तरफ से मिलने वाली प्रॉब्लम्स को शो करती हैं और अगर आप यहाँ से देखें तो एक रेखा इनकी लाइफ लाइन को भी काट रही है, तो फैमिली की तरफ से डिस्टर्बेंसेस आती हैं और शुक्र एरिया का उभरा हुआ होना व्यक्ति को खर्चीला भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति अपने शौक के लिए बहुत ज़्यादा खर्चे करते हैं, लग्जरी चीज़ों के ऊपर इनके खर्चे लाइफ में अधिक रह सकते हैं और यहाँ पर कहीं ना कहीं फैमिली से मिलने वाले, ख़ास तौर पर मैरिड लाइफ से मिलने वाले सुखों में भी दिक्कतें नज़र आ रही हैं, क्योंकि एक तो शुक्र एरिया के ऊपर काफ़ी सारी ऐसी रेखाएं, आड़ी और सीधी रेखाएं होना, जैसे आप देख सकते हैं मैश जैसी फॉर्मेशन बनना, और दूसरा इस एरिया के ऊपर एक तिल का होना, ये सभी चीज़ें इंडिकेट करती हैं कि कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ डिस्टर्ब हो सकती है आगे चलकर। ओवरऑल चंद्र एरिया जिसके बारे में बात कर चुके हैं थोड़ा सा वीक है और केतु एरिया के ऊपर कुछ इस तरह से फिश का चिन्ह बनता हुआ जो इन्हें विदेश यात्रा करवाएगा, अचानक धन लाभ के चांसेस को भी बढ़ाता है केतु एरिया के ऊपर इस तरह से अगर फिश का चिन्ह बन रहा हो तो लाइफ में सडन गेन हो सकता है, विदेश यात्राएं हो सकती हैं, मिडल एज के बाद काफी तरक्की रहेगी, लेकिन लाइफ में अप्स एंड डाउन्स यहाँ पर काफी ज्यादा हैं क्योंकि राहु रेखाओं को भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। इस तरह की रेखाएं व्यक्ति को लाइफ में डिस्टर्बेंसेस देती हैं। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।